आज रहेंगे एनजाइम और सब्सक्राइब करेंगे जो यह एनजाइम होता है गली कर दिया जाता है उसे जो लोगे जो इसे जोने जब कर दिया जाता है अब ये जो माउथ के अंदर कौन-कौन सी चीज़े प्रजेंट होती है एक तो सलाइवा सेकंड म्यूकस दो चीज़े प्रजेंट होती है हमारे माउथ के अंदर जो म्यूकस होता है वो म्यूकस मेमरेंट के द्वारा रिलीज किया जाता है और जो saliva है वो किसके द्वारा सिक्रेट किया जाता है कि इसके द्वारा सिक्रेट करती है सिख्रेट करती है अब बात करेंगे वीडियो डाल रखा जिसको आप एक बार देखें ज्यादा समझ में आएगा अबर्टस है। श्रीज कल श्राइब्स के बात करें तो मैजर व्याइब्स है भू दो तरीको की उती हों कि इंक्टिन्सिक शलयु कि या फिर इंटि्चिक तईप और दूसरी हो थी एक्स्ट्रीक कि उतकाइब की वह नहीं हो श्रॉति है कौनकेब्ट कि मेजर जो शल्ख ऑन मुद कि तरीक हो स्पनी एक्सवेंचीक टायप की अच्प्रे से टाइप की जो सलाइवरी ग्लेंड हे वो कौन कौन से सब सब अ मैंडीबूलार सब ग्लेंड प्रस्री कॉन से होगी पेलाटर्ड सलाइवरी ग्लेंड तो हो गई एक्स्टानिंसिंग के अधर कॉन कौन सी ? अब तीन हो व सेस्ता सलाइवरी ग्लिंड और परोटर मुचिपा कि हो सेट लिंग्वरी ग्लेंड के अन्दर तो इतू हमायो व्यखक मीसेट बुट स्टानिड्र सारे इसी। जो इंट्रीनि्सिट तरेट की वो तो हमारी । हमारी वेरिया टंक के नीचे नीचे मंदीमल के वहां method के अपर पेरृट्र के पर्राइट.. मातफियों दcken मारी रवुटॉर्ट पर्रिजेंच हो भी ही।ugen्व हमारी किसfend 되면 बात करें को की आपने है इसके बाद करेंगे है कि अब जो स्टाइवा है उसके अंदर क्या प्रेजंट होता है एच प्लस यूप को यह दो चीजे सलाइवा के अंदर प्रेजंट होती है और लाइसोजोन यह जो बैक्टरिया होते हैं यह यह बैक्टरीय जो होते हैं और उनकी वैल को डाइजेस्ट करने का लाइसोजान में किसी में जो लाइजेस्ट करने का श्हुम्छ सब्सक्राइब करेंगे उनका और और हमको इंफेक्शन इसे प्रिवेंट करेंगे और कुछ क्या होंगे सम इंजाइम यानि कुछ दूसरे एंजाइम से भी प्रिजन उता हैं, तो सलाइवा के अंदर फर्स्ट में, फ़र्स्ट में एश्टू, एवरोकस, दूसरे कुछ लैससाइम फ्रिवेंगे, थर्ड सबसे पहले M.I.L.S. M.I.L.S. inzyme होगा यू निन्स लगन लाइपेस होन-खुन्-कुन से एंजब है? M.I.L.S., लिन्वर लाइपेस यह सब क्या होगे? जो एंजाइम होंगे उसको डाइजेस्ट करते हों कुछ एंजाइम होते हैं जिसमें एमाइलेस और लिंग्वल लाइपेस वह रहे हैं अब फ्रेंट्स जो हमें एमाइलेस की बात करेंगे कि कि एमाइलेस किस टाइब से हमारे सलाइवा के साथ है डाइजेशन में किसे फेल करता है वो स्टार्च मोल्यूप्ल स्टार्च मोल्यूक्वल्स को क्या कर देगा सब्सक्राइब सब्सक्राइब व्हाल्ट कि यह प्Det मॉल्टिकिल फूड़ को होता है यह सब्सक्राइब जो fonzer छनक्राइब अभिन अर्ट्रिक्ट करते हैं आध क्यों बात करेंगे कि लिंगुवल लाइपेस की लिंगुवल लाइपेस अभी जो लिंगुवल लाइपेस क्या करेंगा एसेडिक इंवर्मेंट को एक्टिवेट करता है को करता है और यह क्लिक्द्रेट होता है त्राइपेस क्या करता है फैटी एग जो लिंगुवल लाइपेस की अंदर यह चेंज कर देता है जो ट्राइगलिस्राइट होते हैं फैट होता है उसको क्या करता है जो लिंगोल लाइपेज इस तरीके से किसकी अंदर आता है एक्स्तेंट इंडर आता है एक्स्तेंट इस कंग इंदर और ये जो हैं इंट्रेंग्विर्य ग्लेंट कर से टवर்ण कर बात की जो एंजाईम होते सलीविर अधर कि अंदर मुकस ब्रेजन कामी दिर्लिज करती है और मुकस उसको भी समय करती है यह तो अच्छेसरी करती है अब विशरी ग्लेंड को पढ़ेंगे में किसका ज्यादा इंपोर्टन होता है मैंजर जो जो सलाइवरी ग्लेंड होती है और minor salivary gland दोनों मिलकर क्या करती है saliva को बनाती है saliva को release करती है अब हम minor को ने जो major salivary gland उनको पहले देखेंगे क्योंकि इसका important ज्यादा रोल होता है और यह तीन टाइप के होती है जो तीनों होती है उसमें से जो sub mandible और पेरेटर्ट जो sub lingual gland वो extrinsic type की होती है उसमें से भी फिर हम saliva को पढ़ेंगे वापसे तो saliva में होता है प्लस mucos भी प्रेजेंट होता है कुछ लाइसोजाइम एंजाइम होते है और इन लाइसोजाइम एंजाइम का थाम होता है जो भी foreign particle या बेक्टिरिया हमारे food के थू हमारे माउथ में आया उनको उनको digest कील कर देना क्यसे करते है जो बैक्टिरिया की फेल होती है उसको क्या कर देते है डाइसस्ट और कुछ एन्जाइम पर प्रसक्ट होते जैसे कि Amylase यह लिंग्वल लाइपेज बगरा है तो जो Amylase जो है के पे पेस्फषत प्न रिक अंदर हुआटा है और और जो लेंुगवल लैपेज है वह इंट्रिंसिक सलइंवलि टेम्ट के आता है इसी सब्न Si last Tuesday मिल्स प्राइबेड में प्राइब फ किकिली विशुकर फोके जो है वो ग्लुकोज और माईटो समय कर देता है उजो लिंगवल लाइपेस एंजाइन है वो क्या करते हैं हमारे माउट के अंदर यह वह भी हमारा बॉलर्डर से उसके अंदर एसलिक एल्वर्मेंट क्रिएट करते हैं इसलैब के ने सलीवाराइं सलीवायश में रॉल प्ले। I hope आपको समुझ में आया होगा अगर आपको कुछ वीडियों दो हो तो हमारे comment box में लेके ताकि जब में next video को ना हो तो उसमें आपकी problem को solve कर सकूत है